ये आगे रीड करते हैं लेसन। पिताजी ने कहा, नौकरी कर पाओगी? पिताजी ने कहा, नौकरी कर पाओगी, शादी कर पाओगी, लोग इज़्ज़त से देखेंगे, वगैरह वगैरह। कोई तर्क विश्वसनीय नहीं लगा, न रेणु को, न खुद उन्हें। आखिर उन्होंने उसी कुतर्क को, कुतर्क का सहारा लिया, जो युगों से माँ बाप के काम आता रहा है। कहा, बीए करो, क्योंकि मैं कह रहा हूँ। करो। रेणु ने बीए, रेणु ने बीए तो कर लिया, पर सिर्फ़ पिता की खुशी के लिए, यानी पास होने लायक नंबर लाकर। सच बोलने में वह माँ से भी दो कदम आगे थी, दो कदम आगे हैं। गनीमत यह है कि आधा समय उसके सच सुनकर लोग सोचते हैं, वह मज़ाक कर रही होगी, इसलिए बिना मेहनत वह लोगों को हंसाए रख लेती है। आज भी उसे कोई इत्र भेंट करता है तो वह कहती है, नहीं चाहिए, मैं तो नहाती हूँ। चलिए लेखिका क्या कहती है देखते हैं। पिताजी ने कहा, नौकरी, पिताजी ने कहा, नौकरी कर पाओगी, शादी कर पाओगी, लोग इज़्ज़त से देखेंगे, अगर तुमने बीए कर लिया तो। वगैरह वगैरह। पर उसे कोई तर्क विश्वास पात्र नहीं लगा। पर उसे कोई तर्क विश्वास पात्र नहीं लगा, न रेणु को, न उन्हें उन्हें मीन्स पिताजी को। फिर उन्होंने उससे कहा, उससे मीन्स रेणु से कहा, मैं कह रहा हूँ इसलिए तुम परीक्षा दोगी। रेणु ने बीए तो कर लिया, पर सिर्फ़ पिता की खुशी के लिए, यानी पास होने लायक नंबर लाकर। सच बोलने में वह माँ से भी आगे थी। रेणु का सच, रेणु का सच सुनकर लोगों को लगता था यह मज़ाक कर रही है, और वह लोग उसके सच पर हंस पड़ते थे। आज भी उसे कोई इत्र भेंट करता है तो वह कहती है, नहीं चाहिए, मैं तो नहाती हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं लेसन, आगे रीड करेंगे लेसन। तीसरे नंबर पर चित्रा है, वह कॉलेज पढ़ने, वह कॉलेज पढ़ने तो जाती है, पर खुद पढ़ने से ज़्यादा दिलचस्पी औरों को पढ़ाने में रखती है। इसलिए इम्तहान में उसके अंक कम और इसलिए इम्तहान में उसके अंक कम और उसके शागिर्दों के ज़्यादा आते थे। पर हमने, पर अपने यहाँ सब चलता था। उसकी शादी का वक्त आया तो उसने एक नज़र में लड़का पसंद करके ऐलान कर दिया कि शादी करेगी तो उसी से। मुश्किल यह था, मुश्किल यह थी कि हमारे माँ बाप ही नहीं, खुद लड़का भी उसके निर्णय से वाकिफ़ नहीं था। पर उसका कहना था, वह वह जो सोच लेती है, करके रहती है। तो उसकी शादी तो उसकी शादी उसी लड़के से हुई, कोई मुश्किल पेश नहीं आई। आती क्यों? उसने कहा, मैंने पहली मुलाकात में ही उसे बता, बतला दिया था कि मैं जो सोच लेती हूँ, होकर रहता है। तो उसने बात आगे खींची ही नहीं, पहली मुलाकात में ही हथियार डाल दिए। हमसे सबसे छोटी बहन अचला काफ़ी दिनों तक कुछ कम खिसकी मालूम पड़ती रही। पिता पिता का कहा मानकर पहले अर्थशास्त्र पहले अर्थशास्त्र किया, फिर पत्रकारिता में दाखिला लिया, ढंग से पढ़ाई की, पास हुई, फिर पिता की पसंद से शादी शादी भी कर ली, पर उसके आगे, पर उसके आगे लीक पर नहीं चल पाई। घर बार में मन ज़्यादा रुचा नहीं और मंजुल और मेरी तरह उम्र के तीस बरस पार। घर बार में मन ज़्यादा नहीं, घर बार में मन ज़्यादा रुचा नहीं और मंजुल और मेरी तरह उम्र के तीस बरस पार करते ही लिखने का रोग लगा लिया। चलिए लेखिका क्या कहती है देखते हैं। लेखिका अब अपनी तीसरी बहन, लेखिका अब अपनी तीसरी बहन चित्रा के बारे में बता रही है। वह कॉलेज में पढ़ने जाती थी, पर खुद पढ़ने से ज़्यादा वह दूसरों को पढ़ाती थी और इसीलिए परीक्षा में उसके मार्क्स कम और उस, उसके मार्क्स कम और उसने जिसे पढ़ाया उसके मार्क्स ज़्यादा आते थे। पर हमारे घर सब चलता है। चित्रा के शादी के वक्त एक ही नज़र में, चित्रा के शादी के वक्त चित्रा ने एक ही नज़र में, एक ही नज़र में उसने उसने लड़का पसंद कर लिया और कहा, शादी करेगी तो उसी से। मज़े की बात तो यह थी कि जो फैसला जो फैसला इस शादी का फैसला उसने लिया था, उस बारे में न तो हमारे माता पिता को पता था और न खुद लड़के को पता था। उसका उसका मिस चित्रा का कहना था, जो मैं सोच लेती हूँ वह करके ही रहती हूँ। सो उसकी शादी उसी लड़के के साथ हुई। अब वह अपनी पांचवी बहन अचला के बारे में बता रही है। वह कहती है, उसकी सबसे छोटी बहन अचला जो थोड़ी खिसकी हुई लगती थी, उसने पिताजी के कहने पर पहले अर्थशास्त्र से पढ़ाई की, उसके बाद पत्रकारिता की पढ़ाई की, फिर पिताजी के पसंद के पसंद के लड़के से शादी भी कर ली। घर गृहस्थी में मन नहीं लगा तो उसने भी मंजुल और मेरी तरह लिखना शुरू किया। कल हम इसका लास्ट पार्ट पढ़ेंगे।